गुम है किसी के प्यार के आज रात के एपिसोड की शुरुआत होती है बरसी के साथ। विराट और सई मंदिर में कमल की बरसी की पूजा कर रहे होंगे, जहां पर सई अपने आबा को thank you कहती है और बताती है कि विराट सर मेरा बहुत ख्याल रख रही हैं। आपने आबा कहा था कि विराट सर मुझसे प्यार करने लग गए हैं, शायद अब ये सही बात है। उधर सई अपना प्रॉमिस भी फुलफ़िल करने की एक बार फिर से ठानती है और कहती है कि मैंने आपसे प्रॉमिस किया था कि मैं विराट सर को छोड़कर कभी नहीं जाऊंगी और मैं ये वादा निभाऊंगी। सई अपने आबा को बहुत मिस करती है और वो प्रे करती है कि मैं आपका डॉक्टर बनने का सपना भी पूरा करूं। तो वहीं विराट माफ़ी मांगता है कमल से और कहता है कि मुझे माफ़ कर दीजिए, मैंने सई को बहुत हर्ट किया। तभी वहाँ पर दिया बुझता है और दोनों एक दूसरे का हाथ थाम कर दिए को बढ़ने से बचा लेते हैं। ये देखकर पंडित उनकी तारीफ करता है और कहता है कि सई और विराट, तुम दोनों का जो प्यार है वो बहुत अटूट है, भगवान तुम्हारी जोड़ी सदा के लिए बनाए रखें। जैसे ही ये लोग मंदिर से निकलेंगे, वहाँ पर Sunny से होगी विराट की सरप्राइज मीटिंग। विराट और सई की पहली एनिवर्सरी है सर पर। विराट यहाँ पर Sunny को कहेगा कि हाँ, मैं सई को बहुत स्पेशल फील करवाना चाहता हूँ, लेकिन कैसे ये समझ नहीं आ रहा। Sunny यहाँ पर विराट को सजेस्ट करेगा, तू एक काम करना, सई भाभी को कोई हिल स्टेशन ले जा और वहाँ पर अपने दिल की बात कह दे। विराट यहाँ पर कहता है कि सई पता नहीं मानेगी या नहीं मानेगी, और जैसे ही वो पूरे रास्ते में सोचता हुआ जाता है और घर पहुँचते ही उसे एक आइडिया आ जाता है। विराट सई से कहता है कि जो मेरा डिपार्टमेंट है उन्होंने मुझे एक ट्रिप पर भेजने के लिए कहा है और यहाँ पर सबके साथ में उनके स्पाउस यानी कि हस्बैंड और वाइफ जा रही हैं। ये सुनकर सई काफ़ी ज़्यादा शॉक्ड हो जाती है और विराट से कहती है कि तो आप चाहते हैं कि मैं आपके साथ आऊँ। एट लास्ट में सई बहुत मना करती है और हर बात में इशू निकालती है, लेकिन एट लास्ट फाइनली सई को विराट मना ही लेता है और वो ट्रिप पर जाने के लिए हाँ कह देती है। विराट ये सुनकर खुशी के मारे नाचने लगता है, कूदने लगता है और वो बहुत ही ज़्यादा एक्साइटेड होकर होटल की बुकिंग भी करवा देता है। सई यहाँ पर बहुत ही इंजॉय कर रही होती है विराट की तरफ से दिया हुआ गिफ्ट, और विराट उसकी पसंद का ढेर सारा खाना लेकर के आता है और उसे खाते देख विराट बहुत खुश होता है। यही हो जाएगा आज रात के एपिसोड का एंड, और आने वाले एपिसोड में दिखाया जाएगा कि इन लोगों की ट्रिप हो जाएगी शुरू। Sai विराट पहुंचाएंगे हनीमून डेस्टिनेशन, होगी Samrat के साथ खास मुलाकात, और कैसा होगा ये twist आपको बताएंगे हम अपनी नेक्स्ट रिपोर्ट में।